उम्नमामीशमीशाद निरवाणरूपम विभम्यापकंप्रम् वेदस्वरूपम् नमस्कार, स्वागत है आपका आचारेवाणी में आठ जुलाई को ग्रहों की गरना दिखाती है कि शनिवार का अफसर शष्टी थी और उस दिन बुद्ध का परिवर्तन होने जा रहा है करकराशी में ये बुद्ध का परिवर्तन करकराशी में आपके अनुकूल रहेगा परिवर्तन लाएगा, आपकी मैनेजिंग कैपसिटी को एन्हांस करेगा योगिता के द्वारा आपको बहुत बढ़िया लाव प्राप्ति की योग बन सकते है और साफ साफ दिखा रहा है ग्रह कि आपके अंदर जो organizing capacity रहेगी चीजों को जो विशेश्टों पर balance करने की स्थिति अच्छी बन सकती है तो इसका लाव जो स्थिति है वो क्योंकि शरीवार का अवसर है तो काली उड़त का दान करणा आपके लिए प्रशस रहेगा एक बात का और ध्यार लगिएगा चन्रमा मीन राशी में प्रवेश करेंगे आपकी राशी के अनुसार से स्वास्त पर दुबहर के अवसर है सब्तमी तिती है और उस दिन कालाश्टमी है का मतलब सब्तमी की बात अश्टमी का आगबन हो जाता है रविवार का जो तिती है और उस दिन साथ-साथ कालाश्टमी भवान शिव पारवती दोनों को पूजन करने का बड़ा सुंदर अवसर है उसका लाव अवसर सावन चल रहा है भवान शिव पारवती का पूजन करका सुबसुबे कल्यानकारी योग बनाए और साथ-साथ ग्रहों की गढ़ना विशेशतर पर स्वास्त पर थोड़ी भारी है खर्चों का थोड़ा ज़्यादा बढ़ने का योग दिखाई देता है इसलिए समस्त नियमों का पालन करते हुए कारे करने का आपको प्रयास करना चाहिए दस जुलाई का हम जदी गढ़ना देखें तो दस जुलाई को सोंबार का अफसर अश्टमी तिथी और सावन का पहला सोंबार का शुब अफसर देखें ये बहुत सुंदर तिथी है सावन का पहला सोंबार है औ और ऐसे में इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि भवान शिव सबस्त प्रकार के मनोरतों को सिद्ध करने वाले हैं और सावन के महीने में तो बड़े स्वल्प प्रयास से भवान शिव का आशिरवाद मिल जाता है। हमने भी विवेकरन योगाष्ट में जैसे हमने कारिक्रम के आरम में बताया था बहुत सुंदर कारिक्रम रखा है और सावन के पहले सवंवार पर बड़ा भवे दुर्गा भवान सब शंकर का रुद्रा विशेक का कारिक्रम रखा है सामुई को तोर पर विविन प्रकास भवान के शिवलिंग महाव पूजन के लिए रखे जाएंगे और सब लोग उनका रुद्र अश्टर धाई के दुवारा पूजन करेंगे आप भी इस करेक्रम में भाग ले सकते हैं यदि हम तुलराशी वालों की बात करें तो आज का दिन थोड़ा सा ग्रह के साबसे भारी दिखाई देता है आपको विशेशतर पर स्वास्त का ध्यान रखते हुए कारे करने का प्रयास करना चाहिए अनिता कोई कष्ट होने के योग दिखाई देते हैं और साथ-साथ चावल का दान करना, भवान शिव का अभिशेक करना, महमुरतनी मंतर का जब करना ये आपके लिए बहुत उचीत रहेगा, सोमवार का उफसर है आउशेदी का किसी जरुर्वन रेक्ती को भी दान करना आपके लिए अनुकूल दिखाई देता है तो इसका लाब लीजे, शाम के लिए ग्रहों का परिवरतन आपके लिए बड़ा अनुकूल रहता दिखाई दे रहा है शाम को जब चंद्रमा आपकी मेश राशियें प्रवेश कर जाएंगे तो आपके लिए धनलाब की सूचना, धनलाब का आगमन होने के योग बनाएंगे सुपह थोड़ी भारी है, शाम सुर्यस्त के बाद का समय आपके लिए बड़ा अनुकूल है लाब होगा उस समय में, धन्यवाद